फिर से आप सभी का स्वागत है Royal carrier के इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग इस क्लास में Social Science के 40 महत्वपूर्ण objective question को देखेंगे, जो कि यहाँ पे काफ़ी लाजवाब, काफ़ी आपका चुनिंदा क्वेश्चन होगा और आपके एग्जाम यानी कि आपका जो 2022 में फरवरी में जो एग्जाम है उस एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन 100% आने वाले हैं। तो बस सब स्टूडेंट शुरू से आखिर तक बने रहेंगे और लगातार हमारे साथ मिलकर आंसर बताते चलेंगे 40 में 40, जिससे आपको यह पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है और आप Social Science कहां तक आपको Social Science याद है। तो चलिए हम लोग बिना समय गवाए क्लास को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले यदि कोई क्लास में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे, ताकि इस तरह का जो भी क्लास है हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से बता देंगे इसका आंसर। पहला क्वेश्चन में कहा गया आपका चिपको आंदोलन किससे संबंधित है। चिपको आंदोलन, इसके लिए चार विकल्प दिए गए हैं। पहला आपका पेड़ बचाने से, दूसरा विकल्प में है शराबबंदी से, तीसरा आपका आर्थिक शोषण की मुक्ति से, चौथा विकल्प में है बाल मजदूरी से। इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, पेड़ बचाने से। तो जिन स्टूडेंटों को आंसर पता हो वो जल्दी जल्दी आंसर हमारे साथ बताते चलेंगे और जो दोस्त अब तक नहीं आए होंगे सबको शेयर भी कर देंगे। चलिए दूसरा क्वेश्चन आपके सामने आ गया। यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन में आपका कहा गया राजनीतिक दलों की नींव, राजनीतिक दलों की नींव किस देश में पड़ी। चार विकल्प यहाँ दिए गए। पहला आपका है ब्रिटेन, दूसरा आपका भारत, तीसरा आपका फ्रांस और चौथा आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका ब्रिटेन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर रहेगा वो आपका तीसरा। तीसरा नंबर प्रश्न में कहा कहा गया वो भी आपके सामने है क्लियर। तीसरा प्रश्न में कहा गया इनमें से किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है। तो पिछड़ा राज्य कहलाने वाला राज्य हमें बतानी है। चार विकल्प यहाँ भी मौजूद हैं। पहला आपका पंजाब, दूसरा विकल्प में आपका केरल, तीसरा विकल्प है बिहार और चौथा विकल्प में आपका दिल्ली। इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि तीसरा विकल्प बिहार को पिछड़ा राज्य कहा जाता है। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर आएगा वो आपका चौथा। चौथा नंबर प्रश्न में कहा गया शेयर बाजार की नियामक संस्था कौन सी है। चार विकल्प यहाँ भी मौजूद हैं। पहला आपका एसबीआई, दूसरा विकल्प में आपका सेबी, तीसरा विकल्प है आपका आरबीआई और चौथा विकल्प में है स्टॉक एक्सचेंज। इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जिसको कहते हैं सेबी, जिसका फुल फॉर्म होता है stock exchange board of India. चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखेंगे जो कि रहेगा प्रश्न नंबर आपका रहेगा यहाँ पे पांचवा। यहाँ पे हम लोग 40 प्रश्नों को देखेंगे जो कि जैसा कि आपको सामने दिख रहा होगा 40 प्रश्नों का यह सेट है, जो ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्नों का सेट। लगातार यहाँ पे हम लोग सातवां सेट Social Science का 40 क्वेश्चन का कर रहे हैं। यहाँ से देखिएगा, अगर क्वेश्चन काउंट कीजिएगा बहुत सारे क्वेश्चन हम करा चुके हैं, सबका प्लेलिस्ट बना हुआ, जो स्टूडेंट नए होंगे नहीं देखे होंगे जरूर देख लीजिएगा, पीडीएफ भी आपको उपलब्ध करा ही करा दिया ही जाता है, ठीक है।
चलिए पांचवा नंबर कहा गया, रूस में जार का क्या अर्थ होता है? बहुत सारे स्टूडेंटों का आंसर सही सही आ रहा है, बस इसी तरह से आप आंसर बताते चलेंगे चालीस क्वेश्चन का। पहला ऑप्शन अपना आपका पीने का बर्तन, दूसरा आपका पानी रखने का बर्तन, तीसरा विकल्प में है रूस की जनता और चौथा विकल्प है रूस की सम्राट, रूस का सम्राट। तो रूस में जो जार का अर्थ होता है वो था आपका रूस का सम्राट, यानी कि विकल्प नंबर आपका हो जाएगा फोर्थ। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा वो आपका छठा। छठा नंबर प्रश्न में कहा गया आपका महासागर की तली में होने वाली कंपन को क्या कहते हैं? ध्यान दीजिए, महासागर की तली में जो कंपन होती है उसको क्या कहते हैं? पहला विकल्प है आपका भूकंप, दूसरे विकल्प में है चक्रवात, तीसरा विकल्प है आपका सुनामी और चौथा विकल्प में कहा गया इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका सुनामी, क्योंकि वो महासागर में हो रही है, ये क्या कहलाएगी? सुनामी कहलाएगी। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा वो आपका सातवां। सातवां नंबर प्रश्न में कहा गया निम्न में कौन गैर सरकारी गैर सरकारी सेवा, यानी कि कौन सी सेवा गैर सरकारी है? पहला आपका सैन्य सेवा, दूसरा आपका वित्त सेवा, तीसरा आपका मॉल सेवा, चौथा आपका रेल सेवा। तो गैर सरकारी यानी कि प्राइवेट कौन सी सेवा है? इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका मॉल सेवा, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा वो आठवां आपका। आठवां नंबर प्रश्न में कहा गया आपका इनमें कौन, क्या बोला गया आपका, इनमें कौन मानव जनित आपदा है? मानव जनित आपदा बतानी है कौन मानव के द्वारा होता है। पहला ऑप्शन आपका सांप्रदायिक दंगे, दूसरा आपका आतंकवाद, तीसरा आपका महामारी और चौथा उपरोक्त सभी। तो देखिएगा ध्यान से, तो तीनों जो है आपका वो मानव जनित आपदा में आता है। आंसर होगा विकल्प नंबर फोर्थ, यानी कि उपरोक्त सभी। चलिए अगला प्रश्न, यानी कि प्रश्न नंबर हो जाएगा आपका नाइन, नाइन, नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न में कहा गया आपका, यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है। यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल बताना है। पहला ऑप्शन आपका डिगबोई, दूसरा आपका है बाबू बुदन, तीसरा विकल्प है जादूगोड़ा और चौथा विकल्प में है घटशिला। इसका सही उत्तर जो होगा वो जाएगा आपका जादूगोड़ा, यानी कि विकल्प नंबर थर्ड। चलिए अगला प्रश्न, यानी कि प्रश्न नंबर आएगा वो आपका दस। हर एक क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि काफी चुन चुन के क्वेश्चन बनाया गया है और आपके एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन बनाया गया है। बस यहां से आप याद कर लीजिए, आपका एग्जाम में बिल्कुल आएगा क्वेश्चन। दसवां नंबर में कहा गया भारत का वित्तीय वर्ष कहा जाता है। वित्तीय वर्ष किसे कहा जा, कब से कब तक होता है भारत में, ये हमें बतानी है, यानी कि फाइनेंशियल ईयर। पहला विकल्प है एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक, दूसरा आपका है एक जुलाई से तीस जून तक, तीसरा विकल्प में है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक और चौथा विकल्प है एक सितंबर से इकतीस अगस्त तक। इसका सही उत्तर जो होगा विकल्प नंबर थर्ड, विकल्प नंबर थर्ड एक अप्रैल से 31 मार्च तक जो होता है इसे ही हम लोग कहते हैं आपका वित्तीय वर्ष। और 1 जनवरी से जो 31 जनवरी 31 दिसंबर होता है वो आपका कैलेंडर ईयर कहलाता है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न जो कि रहेगा प्रश्न नंबर ग्यारह। उससे पहले यदि कोई क्लास में देरी से आए होंगे तो क्लास को लाइक जरूर कर देंगे और यहां से भी आखिर तक बने रहेंगे, हर एक क्वेश्चन का आंसर बताते चलेंगे ताकि आपको पता चले कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है और आप कितने तैयार हो पा रहे हैं अपने एग्जाम के लिए। कोई गलत हो आंसर कोई दिक्कत नहीं है, गलत के बाद बिल्कुल सही होगा, इसलिए यहाँ पे आप लोग आंसर बताते चलिएगा। चलिए यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न में कहा गया आपका बिहार का कौन सा हिस्सा बाढ़ग्रस्त है। बाढ़ग्रस्त हिस्सा बताना है बिहार का। पहला विकल्प में है पूर्वी बिहार, दूसरा विकल्प है पश्चिमी बिहार, तीसरा विकल्प है आपका उत्तरी बिहार और चौथा विकल्प में कहा गया इनमें से कोई नहीं। तो बिहार का जो आपका तीसरा जो विकल्प है आपका उत्तरी बिहार, यह आपका बाढ़ग्रस्त क्षेत्र के अंतर्गत आता है। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा वो आपका बारह। जल्दी जल्दी बता दीजिएगा हर एक क्वेश्चन का आंसर, जिससे आपको कम समय में हम लोग चालीस क्वेश्चन को देख लेंगे, फिर आप लोग दूसरा सब्जेक्ट को भी देखना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए तथा जनता द्वारा किया शासन है, किसने कहा था? ये परिभाषा लोकतंत्र की काफी पॉपुलर परिभाषा है, काफी लोकप्रिय परिभाषा कह सकते हैं लोकतंत्र की। ये कथन किसका है? पहला आपका ऑप्शन है, यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे थोड़ा सा हमें करना पड़ेगा थोड़ा सा ऊपर, इसको करना पड़ेगा थोड़ा सा छोटा, है ना। चलिए अब यहाँ पे चारों विकल्प आपको दिख जाएगा, चारों विकल्प आपको दिख रहा होगा अब क्लियर। पहला बोला गया अरस्तु का, दूसरा विकल्प में आपका अब्राहम लिंकन का, तीसरा आपका रूसो का और चौथा विकल्प में है महात्मा गांधी का। सही उत्तर क्या होगा? सबका आंसर आ रहा है, क्योंकि ये परिभाषा हम लोग फाइव सिक्स सेवन से ही लोकतंत्र की परिभाषा याद करते आ रहे हैं। इसका सही आंसर जो होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर बी, अब्राहम लिंकन। चलिए अगला प्रश्न जो कि रहेगा प्रश्न नंबर आपका तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न क्या है उसको यहाँ पर क्लियर कर देते हैं, सबको स्पष्ट रूप से दिखना भी चाहिए, बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपको दिख रहा होगा। तेरह नंबर में कहा गया शुद्ध सोने की पहचान की जाती है, किस मार्क से शुद्ध सोने की पहचान की जाती है ये हमसे पूछा गया। पहला विकल्प है आपका ट्रेडमार्क, दूसरा विकल्प है हॉलमार्क, तीसरा विकल्प है एग मार्क और चौथा विकल्प है उल मार्क। सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका विकल्प number B hallmark. Hallmark से सोने की शुद्धता की पहचान की जाती है और एग मार्क से, जो कि विकल्प नंबर थ्री में दिख रहा है आपको, विकल्प, विकल्प नंबर थ्री में एग मार्क, उससे खाद्य पदार्थ की की शुद्धता मापी जाती है, ठीक है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन जो कि आपके है सामने, चौदह नंबर क्वेश्चन में कहा गया आपका वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान दी गई? सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो हम लोग सरदार की जो उपाधि है कब में, किस किसान आंदोलन के बाद मिली थी या किस किसान आंदोलन के दौरान मिली थी, ये हमें बतानी है। पहला विकल्प है आपका बारदोली किसान आंदोलन, दूसरा आपका अहमदाबाद किसान आंदोलन, तीसरा आपका खेरा किसान आंदोलन और चौथा आपका चंपारण किसान आंदोलन। इसका जो सही उत्तर होगा यानी कि जो सही आंसर होगा वो होगा आपका बिल्कुल सही, सबका आंसर आ रहा है बारदोली किसान आंदोलन यानी कि विकल्प नंबर फर्स्ट यानी कि ए। चलिए हम लोग अगला प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर 15 को देखेंगे। 15 नंबर भी आपके सामने है। 15 नंबर प्रश्न में कहा गया आपका, उसको देख लेते हैं। 15 नंबर प्रश्न में कहा गया आपका निम्न में कौन र, कौन रबी फसल है। रबी फसल बतानी है, कौन रबी फसल है। चार विकल्प यहाँ भी दिए गए हैं। पहला आपका है धान, दूसरा आपका है मक्का, तीसरा आपका दलहन और चौथा आपका गेहूं। जब भी रबी फसल खरीफ फसल पूछे जो सबसे अलग फसल होगी वही इसका आंसर हो जाएगा। तो देखिएगा ध्यान से, धान, मक्का, दलहन सब अलग मौसम में बोई जाती है, जबकि गेहूं जो है ठंडी शुरुआत होते ही बोई जाती है और ठंडी में बोई जाने वाली फसल को रबी फसल कहते हैं। आंसर कौन होगा? ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ यानी कि डी नंबर। चलिए अगला प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर आएगा वो आपका सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न में कहा गया आपका तारी विरोधी आंदोलन किस राज्य में शुरू हुआ? तारी विरोधी आंदोलन जो है किस राज्य में शुरू हुआ ये बतानी है। तो चार विकल्प यहाँ मौजूद है। पहला आपका बिहार, दूसरा विकल्प में आपका उत्तर प्रदेश, तीसरा विकल्प है आपका आंध्र प्रदेश और चौथा विकल्प है आपका तमिलनाडु। सही आंसर जो होगा वो होगा आपका आंध्र प्रदेश यानी कि विकल्प नंबर थर्ड, जहां तारी विरोधी आंदोलन शुरू हुआ था। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर आएगा वो आपका सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न में क्या क्या कहा गया यहाँ भी आपके सामने है क्लियर। सत्रह नंबर प्रश्न कहता है भारत छोड़ो आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? आपको पता होगा भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में चलाया गया, कब है? उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी टू में। तो इसके जो प्रमुख नेता थे वो कौन थे ये हमें बतानी है। पहला विकल्प है आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू, दूसरा विकल्प है मौलाना अबुल कलाम मौलाना अबुल कलाम, तीसरा विकल्प है महात्मा गांधी और चौथा विकल्प है सुभाष चंद्र बोस। इसका सही आंसर जो होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर थर्ड महात्मा गांधी। आपको खूब आनंद आ रहा होगा, आपको पता चल रहा होगा कि आपके द्वारा जो आंसर बताई जा रही है वो सही है या गलत है। बिल्कुल बहुत सारे स्टूडेंटों का बिल्कुल सही सही आंसर आ रहा है, यानी आपकी तैयारी खूब अच्छी चल रही है। लगातार इस चैनल से बने रहेंगे तो आपकी तैयारी और बेहतर से बेहतर हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग लगातार ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सबका क्लास लगातार कर रहे हैं। चलिए हम लोग अगला प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर अट्ठारह देखेंगे। कहा गया अठारह नंबर में बैंकों का बैंक किस बैंक को कहा जाता है? किस बैंक को बैंकों का बैंक कहा जाता है? ये क्वेश्चन है आपका। चार विकल्प यहाँ भी मौजूद हैं।
पहला विकल्प है आपका सेंट्रल बैंक, दूसरा आपका है स्टेट बैंक, तीसरा आपका रिजर्व बैंक, चौथा आपका पंजाब नेशनल बैंक। तो बैंकों का बैंक जो कही जाती है वो कही जाती है आपकी रिजर्व बैंक को, यानी कि विकल्प नंबर डी, जिसको हम लोग अंग्रेजी में आरबीआई कहते हैं। क्या बोलते हैं? आरबीआई। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1935 में। कब है? 1935 में, यानी कि 1935 में। और इसी बैंक को पैसा छापने की का अधिकार है, ठीक है, रिजर्व बैंक को। देखिएगा जो भी नोट होता है उस पर आपका लिखा होगा reserve bank of India, RBI, है ना। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा वो आपका 19 नंबर। 19 नंबर प्रश्न में कहा गया गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? गैरीबाल्डी पता ही होगा, काफी आपके हिस्ट्री का क्वेश्चन है, काफी पॉपुलर मैन है ये गैरीबाल्डी। पेशे से क्या था ये बतानी है। पहला ऑप्शन है आपका डॉक्टर, दूसरा आपका नाविक, तीसरा आपका राजनीतिकार, चौथा बोला गया आपका सिपाही। सही आंसर क्या होगा? हर एक स्टूडेंट को जो क्लास टेंथ में पढ़ाई कर रहे होंगे, हर एक स्टूडेंट, चाहे वो स्टूडेंट कैसा भी हो, हर एक स्टूडेंट को ये क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा। आंसर क्या होगा? नाविक, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं बीसवां नंबर प्रश्न। बीसवां नंबर प्रश्न में कहा गया काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? काली मिट्टी का हमें दूसरा नाम बतानी है, डबल नेम काली मिट्टी का। पहला आपका बलुई मिट्टी, दूसरा ऑप्शन है लाल मिट्टी, तीसरा आपका रेगुर, रेगुर मिट्टी और चौथा विकल्प में आपका लेटेराइट मिट्टी। सही आंसर जो होगा वो क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर थ्री, रेगुर मिट्टी, यानी कि मिट्टी की जगह पे हम लोग मृदा भी कहते हैं, याद रखिएगा। रेगुर मृदा काली मृदा का दूसरा नाम होता है। तो जो क्लास में देरी से आए होंगे क्लास को लाइक जरूर कर देंगे और जो चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे, ताकि इस तरह का जो भी क्लास है हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और समय पूर्वक आप अपनी तैयारी कर पाएंगे। क्योंकि अभी भी समय बचा हुआ है, इतने ही समय में आपकी पूर्ण रूप से कैसे तैयारी करें, हम इसके लिए भी आपको बताएंगे कैसे तैयारी करें जो जिससे आपका कम समय में अधिक से अधिक आप नंबर ला सकते हैं। चलिए फिलहाल यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 को देखेंगे। 21 में कहा गया चंपारण सत्याग्रह आंदोलन हुआ, यानी कि कब हुआ? आपको पता होगा किसान आंदोलन हुआ था चंपारण सत्याग्रह, और गांधी जी द्वारा भारत में चलाया गया सबसे पहला आंदोलन था ये। चार विकल्प यहाँ दिए गए हैं। पहला है आपका 1916, दूसरा विकल्प है 1917, तीसरा विकल्प है 1918 और चौथा विकल्प है 1920। सही उत्तर जो होगा वो होगा क्या? 1917। 1917 में गांधी जी ने भारत के सबसे पहले बिहार के चंपारण में चंपारण सत्याग्रह नाम रखा गया था उसका, उस चलाया गया था, ठीक है, 1917 में। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर आएगा वो आपका 22। जल्दी से इसका आंसर सब स्टूडेंट बता देंगे कि 22 क्वेश्चन नंबर का आंसर क्या होगा। कहा गया क्वेश्चन में आपका वस्तु विनिमय की कठिनाई ने किसको जन्म दिया? जब वस्तु से वस्तु का आदान प्रदान करने में कठिनाई हो रही थी उस समय किसका जन्म हुआ? पहला आपका आतंकवाद को, दूसरा आपका रोजगार को, तीसरा विकल्प है आपको मुद्रा को, चौथा बोला गया आपका फल को। आंसर होगा आपका मुद्रा को। किससे, किसको जन्म दिया? मुद्रा को जन्म दिया। उसके, इसके माध्यम से क्या हुआ कि कोई वस्तु को मुद्रा के माध्यम से खरीद कर या बेचकर फिर मुद्रा से जब कोई भी वस्तु जो आपके जरूरत की हो उसको हम लोग खरीद या उसको बेच सकते थे। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर आएगा वो आपका 23। बहुत इजी क्वेश्चन है। 23 में कहा गया भारत के राष्ट्रीय पक्षी क्या या कौन है? भारत के राष्ट्रीय पक्षी कौन है? चार विकल्प यहाँ दिए गए हैं। पहला आपका कबूतर, दूसरा आपका हंस, तीसरा आपका मयूर और चौथा आपका तोता। बहुत सारे स्टूडेंटों को यह पता होता है कि भारत के जो राष्ट्रीय पक्षी है वो मोर है। कौन है? मोर है। बिल्कुल आपको जो पता है वो आपका बिल्कुल सही है, मोर है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन यहाँ पे मोर आपको कहीं पे ऑप्शन में नहीं दिख रहा है। तो ये मोर का ही दूसरा नाम होता है, हिंदी नेम होता है इसका मयूर। क्या होता है आपका? मयूर, जो सब यहाँ पे सही आंसर होगा। मयूर मतलब मोर और मोर मतलब तो मोर होता ही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। प्रश्न नंबर है वो आपका 24। बहुत इजी क्वेश्चन है। 24 में कहा गया रक्त एवं लौह की नीति किसने अपनाई? रक्त और लौह की नीति किसने अपनाई? चार विकल्प यहाँ दिए गए हैं। पहला आपका बिस्मार्क, दूसरा आपका मेजनी, तीसरा आपका हिटलर और चौथा आपका विलियम प्रथम। सही आंसर जो होगा तो यहाँ पे सही आंसर जो, आंसर जो होगा वो होगा आपका बिस्मार्क ने, यानी कि विकल्प नंबर फर्स्ट बिस्मार्क ने ही रक्त एवं लौह की नीति को अपनाया था। चलिए अगला प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर आएगा वो आपका 25। 25 नंबर प्रश्न में कहता है टेक्सोल का उपयोग होता है। टेक्सोल का उपयोग किस बीमारी में होता है? चार विकल्प यहाँ दिए गए हैं। पहला आपका मलेरिया में, दूसरा आपका एड्स में, तीसरा विकल्प है आपका कैंसर में और चौथा विकल्प है आपका पोलियो में। इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, कैंसर में। टेक्सोल का उपयोग किसमें होता है? कैंसर में होता है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, यानी कि प्रश्न नंबर आएगा वो आपका ट्वेंटी सिक्स। 26 नंबर प्रश्न में कहा गया जापानी भाषा में सुनामी का अर्थ होता है। जापानी भाषा में सुनामी का क्या अर्थ होता है ये हमें बतानी है। चार विकल्प यहाँ दिए गए हैं। पहला विकल्प में है नरपी, नरपिशाच, दूसरा आपका भयंकर दैत्य, तीसरा आपका है आमंदन और चौथा विकल्प है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका जो सही उत्तर होगा वह हो जाएगा आपका भयंकर दत्त, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा, भयंकर दत्त यानी कि सुनामी, भयंकर सुनामी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा आपका 27। 27 नंबर में कहा गया आपका स्थल पर होने वाले कंपन को किस नाम से जानते हैं, यानी कि जमीन पे जो कंपन होती है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं। पहला ऑप्शन है आपका सुनामी। सुनामी क्या होता है? समुद्र में आता है, ये तो आंसर होगा नहीं। दूसरा आपका है चक्रवात, ये भी समुद्र में आता है। तीसरा आपका है भूकंप और चौथा इनमें से कोई नहीं। सबको पता होगा जब जब पृथ्वी कंपन होने लगती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? भूकंप कहते हैं। क्या बोलते हैं? भूकंप कहते हैं। तो स्थल में होने वाले कंपन को भूकंप कहेंगे, महासागर की तली में होने वाले कंपन को सुनामी कहेंगे। चलिए हम लोग अगला प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर आएगा 28। यहाँ पे सब है जो भी आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, आपका पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स सबसे चुन चुन के क्वेश्चन बनाया गया 40 प्रश्न। बहुत सारे स्टूडेंट का कहना है कि सर 80 प्रश्न कराया जाए। बिल्कुल मैं अगले बार, अगली बार से पूरी कोशिश रहेगी मेरी कि 80 प्रश्न का पूरा सेट तैयार किया जाए और आपको 80 में 80 तैयारी किया जाए, कराया जाए, 80 में 80 आपको याद होना चाहिए। आप कोई भी वहां पे आराम से 40 वहां से बना लीजिएगा, ठीक है। तो बिल्कुल हम अगली बार से हम 80 क्वेश्चन का ट्राई करेंगे, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे 28 नंबर क्वेश्चन का आंसर बहुत सारे स्टूडेंटों का सही सही आ गया है। तो बोला गया ग्राम कचहरी, तो क्या आपका ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? चार विकल्प यहाँ है। पहला विकल्प है आपका पंच, दूसरा आपका है सरपंच, तीसरा आपका प्रमुख और चौथा आपका न्याय मित्र। इसका सही आंसर कौन होगा? वो होगा आपका सरपंच। कौन? सरपंच, जो कि हर पंचायत में एक होता है, हर पंचायत में एक होता है। अब बात कीजिएगा पंच की तो हर वार्ड में एक होता है पंच। तो सरपंच जो है वो आपका ग्राम कचहरी का प्रधान होता है, जिसका कार्यकाल 5 वर्षों का होता है, ठीक है। चलिए 29 नंबर प्रश्न भी आपके सामने है। 29 नंबर प्रश्न में कहा गया यंग यूरोप का संस्थापक कौन है? यंग यूरोप का संस्थापक कौन है या यंग यूरोप की स्थापना किसने की? पहला ऑप्शन है आपका मेजनी, दूसरा विकल्प है आपका गैरीबाल्डी, तीसरा आपका ऑप्शन है विक्टर इमैनुएल, चौथा आपका मुसोलिनी। इसका सही आंसर क्या होगा? जब बता दीजिए इसका आंसर, तो इसका यंग यूरोप की जो स्थापना, यंग यूरोप का जो संस्थापक है वह आपका मेजनी। कौन? मेजनी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा वो आपका 30 नंबर। 30 नंबर प्रश्न में कहा गया कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? यहां भी दिए गए चार विकल्प। कितने विकल्प हैं? चार विकल्प हैं। पहला आपका चीन, दूसरा आपका है भारत, तीसरा विकल्प में है जापान और चौथा विकल्प है आपका रोम। सही उत्तर जो होगा, सही आंसर जो होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, यानी कि चीन। चलिए हम लोग अगला प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर आएगा वो आपका 31, 31 नंबर। यहाँ पे हम लोग कितने क्वेश्चन को देखने वाले हैं? 40 क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो कि आपको सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ दिख रहा होगा टॉप 40 क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन? 40 क्वेश्चन, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो बस आप लोग लगातार जिस तरह से आंसर बता रहे हैं तेजी से, बिना इधर उधर गप किए हुए, बिना इधर उधर ध्यान भटकाए हुए, क्लास पर ध्यान रखिएगा और एक्टिव होकर आप यहाँ पे आंसर बताते चलेंगे। चलिए, मंदार हिल किस जिले में है? मंदार हिल किस जिले में ये बतानी है। पहला विकल्प आपका मुंगेर है, दूसरा आपका भागलपुर है, तीसरा आपका बांका है, चौथा आपका बक्सर है। तो मंदार हिल किस जिले में है? इसका आंसर क्या होगा? वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, मुंगेर में। चलिए अगला प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर आएगा वो आपका 32। बहुत इजी क्वेश्चन है। कहा गया 32 नंबर में भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? भारतीय जनता पार्टी का यानी कि बीजेपी का, किसका? बीजेपी का चुनाव चिन्ह क्या है? पहला विकल्प आपका हाथ का पंजा, दूसरा आपका कमल का फूल, तीसरा आपका है गेंदा का फूल और चौथा विकल्प में आपका हाथी। सही आंसर जो होगा option number B, option number B कमल का फूल। चलिए हम लोग आगे देखते हैं अगला प्रश्न जो कि रहेगा प्रश्न नंबर आपका तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर में कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बतानी है कब हुई। चार विकल्प यहाँ भी मौजूद हैं। पहला आपका एट्टी एटीन में, एट्टी एट्टी में यानी कि अठारह सौ अस्सी में, दूसरा आपका एट्टी एट्टी फाइव में अठारह सौ पचासी, तीसरा विकल्प है अठारह सौ नब्बे और चौथा विकल्प है अठारह सौ पंचानवे। सही उत्तर क्या होगा? वो होगा आपका अठारह सौ पचासी में। याद रखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो पहले अध्यक्ष थे वो, वो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, वो भी याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी वो थी अठारह सौ अठारह सौ पचासी में। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग जो कि रहेगा प्रश्न नंबर आपका थर्टी फोर, चौंतीस नंबर। तो जल्दी से सब स्टूडेंट इसका आंसर बता दीजिएगा थर्टी फोर का। तो थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन में कहा गया आपका भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह बतानी है कौन आ, कौन सी है? पहला आपका है मुंबई, दूसरा आपका है चेन्नई, तीसरा विकल्प में आपका कोलकाता और चौथा बोला गया कांडला। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए मुंबई। कहाँ? मुंबई में भारत की सबसे बड़ी बंदरगाह। बंदरगाह सब लोग जानते ही हैं, जहां जहां बंदर होता है उसको नहीं बोलते हैं बंदरगाह, जहां पानी की जहाज लगती है यानी कि पानी की जहाज की जो स्टेशन होती है वही आपकी बंदरगाह कहलाती है। ठीक है, चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन वो भी आपके सामने आ गया। चलिए ये आ गया आपका थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन जिसका था आपको इंतजार। चलिए थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन में कहा गया सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? आपको बता दें इसके साथ साथ कि सूचना का अधिकार अधिनियम जो है भारत में सबसे पहले राजस्थान में लागू हुआ। कहाँ? भारत में सबसे पहले राजस्थान में लागू हुआ और सबसे पहले जो इस पर कानून बना था वो अमेरिका में बना था। भारत में सबसे पहले कब लागू हुआ ये बतानी है, कौन से स्थान पर हुआ ये नहीं, यहाँ पे नहीं बतानी है। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन पूछते हैं इसलिए हम आपको बता दिए हैं। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है 2004, दूसरा ऑप्शन है 2005, तीसरा ऑप्शन है 2006 और चौथा ऑप्शन जो है वो है 2001। सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी 2005 में, जो कि बहुत सारे स्टूडेंट का सही सही आंसर आ रहा था। ठीक है, 35 का आंसर कौन होगा? ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी कि 2005। चलिए 36 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। 36 नंबर क्वेश्चन इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, 35 भी इकोनॉमिक्स का इकोनॉमिक्स का ही था। 36 नंबर में कहा गया कौन संस्थागत वित्त का साधन है? कौन संस्थागत, ठीक है, वित्त का साधन है ये बतानी है। चार विकल्प यहाँ मौजूद है।
पहला आपका सेठ साहूकार, दूसरा विकल्प है आपका रिश्तेदार, तीसरा आपका व्यावसायिक बैंक, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा संस्थागत, ठीक है, जो जो आपका संस्था खुली रहती है, इसका आंसर क्या होगा, वो होगा आपका व्यावसायिक बैंक। व्यावसायिक बैंक जो कि संस्थागत वित्त का साधन होता है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग। प्रश्न नंबर आएगा वो आपका थर्टी सेवन। थर्टी सेवन नंबर में कहा गया प्राथमिक क्षेत्र में होगा, प्राथमिक क्षेत्र में कौन आएगा ये हमें बतानी है। प्राथमिक क्षेत्र में कौन आएगा? पहला विकल्प आप, आपका दिया हुआ खेती, दूसरा आपका है बिजली, तीसरा आपका है मॉल, चौथा आपका बैंक। तो प्राथमिक क्षेत्र जिसको हम लोग कृषि क्षेत्र कहते हैं, और कृषि के अंतर्गत ही आता है आपका खेती बाड़ी। क्या आता है आपका खेती बाड़ी। तो थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, यहाँ पे आपका कृषि क्षेत्र ना देके दे दिया डायरेक्ट खेती, ठीक है। दे देगा फसलों का उगाना, फसलों का उगाना वो सब क्या कहलाएगा आपका प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ये दोनों आपका कहलाएगा सेवा क्षेत्र, और बिजली कहलाएगी आपकी द्वितीयक क्षेत्र या औद्योगिक क्षेत्र, ठीक है। चलिए अड़तीस नंबर प्रश्न, अड़तीस नंबर प्रश्न में कहा गया प्लास्टिक मुद्रा किसे कहते हैं? प्लास्टिक मुद्रा किसे कहते हैं? यानी कि जो मुद्रा प्लास्टिक की बनी होगी उसको प्लास्टिक मुद्रा कहेंगे। अब पहला ऑप्शन आपका दिया हुआ क्रेडिट कार्ड, दूसरा बोला गया एटीएम कार्ड को, तीसरा बोला बोला गया आपका डेबिट कार्ड को, और चौथा बोला गया आपका सभी को। तो ध्यान से यहाँ पे देखिएगा तो तीनों क्रेडिट कार्ड, एटीएम कार्ड और डेबिट कार्ड तीनों प्लास्टिक की बनी हुई कार्ड होती है, तीनों प्लास्टिक की बनी हुई कार्ड होती है, जो कि मुद्रा उससे उससे क्या होता है, मुद्राओं का आदान प्रदान होता है। आंसर कौन होगा? विकल्प नंबर फोर्थ, यानी कि इनमें से सभी प्लास्टिक की मुद्रा है। चलिए अगला प्रश्न यानी कि रहेगा प्रश्न नंबर वो आपका उनचालीस नंबर। उनचालीस नंबर प्रश्न में कहा गया यहाँ पे आपका देखिएगा क्लियर है, चावल है, चावल क्या है, ठीक है। चार विकल्प यहाँ देखिएगा, चार विकल्प में पहला कहा गया खरीफ फसल, दूसरा विकल्प है आपका रबी फसल, तीसरा आपका है जायद फसल, और चौथा कहा गया इनमें से कोई नहीं। तो इससे पहले हम लोग रबी फसल को देखे थे जहां आंसर हुआ था गेहूं, ठीक है। यहाँ पे चावल है, इसका आंसर क्या होगा आपका खरीफ, जो आपका बरसात के मौसम में बोई जाए, जो बरसात के मौसम में बोई जाए उसको हम लोग खरीफ फसल कहेंगे, जो ठंडी के मौसम में बोई जाए उसको रबी फसल कहेंगे, और जो गर्मी के मौसम में बोई जाए उसको हम लोग जायद फसल कहेंगे, ठीक है। याद रखिएगा तीनों फसल यहाँ से objective question बनाए जाते हैं। चलिए आज के क्लास का अंतिम क्वेश्चन चालीसवां नंबर क्वेश्चन कहा गया संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है? संजय गांधी जैविक उद्यान बता देनी है किस नगर में स्थित है। चार विकल्प यहाँ मौजूद हैं। पहला आपका है राजगीर, दूसरा विकल्प है आपका पटना, तीसरा विकल्प है आपका बिहार शरीफ, और चौथा विकल्प है आपका वैशाली। तो संजय गांधी जैविक उद्यान जो है वो आपका है पटना में, यानी पटना में जो स्थित चिड़ियाघर है उसका नाम है संजय गांधी जैविक उद्यान, ठीक है। तो ये थे आज के क्लास के 40 महत्वपूर्ण टॉप क्वेश्चन जो कि Social Science के थे। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो बस ये क्वेश्चन को आप जिनको याद नहीं होगा याद कर लीजिएगा और आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपका 40 में से कितना सही हुआ। ठीक है, उम्मीद है हमें कि बहुत सारे स्टूडेंटों का, जो स्टूडेंट यहाँ पे लगातार क्लास में क्लास कर रहे हैं हमारे साथ, उनका 40 में 40 सही हुआ होगा। बिल्कुल 40 में 40 सही हुआ होगा। जो नए होंगे घबराने की कोई बात नहीं है, आपकी भी पूरी तैयारी यहाँ पे आसानी से हो जाएगी। जिनको सेट लेना हो, practice set science social science का, हमारे दिए गए व्हाट्सअप नंबर, सामने आपको व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है, इस व्हाट्सअप नंबर पे आप कमेंट करेंगे, आपको मॉडल सेट उपलब्ध करा दी जाएगी। ठीक है, तो जो क्लास को अब तक लाइक नहीं किए होंगे, जो देरी से आएंगे, क्लास को लाइक करके अब फिर से पूरा देख लीजिएगा, याद नहीं हो आप इसे याद जरूर कर लेंगे। ठीक है, तो आप जो चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे, ताकि इस तरह का जो क्लास है हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा समय से पहले, और आप बिल्कुल टाइम से अपने क्लास इस क्लास में उपस्थित हो पाइएगा, जिससे आपकी तैयारी बहुत अच्छे से यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। तो फिर मिलते हैं बहुत जल्द अगले क्लास में। जय हिंद।